हेलो हमारी यूट्यूब फैम फैमिली में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने ही चैनल Patna ki Asha फ्रेंड। देखिए, आज मैं आपको शाम का हल्का फुल्का नाश्ता क्या जा रही हूँ बतलाने। ये सूजी ले ली हूँ फ्रेंड। आज मैं आपको सूजी का ही शाम का नाश्ता बतलाने वाली हूँ कि कैसे जल्द झटपट में आप नाश्ता शाम में रेडी कर सकते हैं। देखिए, ये सूजी ले ली हूँ फ्रेंड। अब इसको क्या करना है, आप पानी से मैं इसे आप दही से भी घोल सकते हैं, पर मैं पानी से घोल के बताऊँगी क्योंकि हर समय ज़रूरी नहीं है कि दही हो घर पे, तो आप पानी से भी बना सकते हैं। देखिए, इस तरीके से थोड़ा सा सोडा डाल ले, इसमें खावर सोडा का यूज़ करना है और डाल के इस तरीके से अच्छा से पहले मिला देना है। मसाला जो भी डालने का अगर इच्छा हो तो आप डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इसमें मैं पानी, देखिए पानी से पहले डाल के मैं थोड़ा देर इसे 10 मिनट फूलने के लिए दे दूँगी, क्योंकि सूजी है, सूजी जितना अच्छा फूलता है फ्रेंड ये उतना ही अच्छा इसका नाश्ता आपका बनेगा। देखिएगा, मैं बिना तेल का आपको नाश्ता बता रही हूँ, बहुत अच्छा। आप एक बार पूरा वीडियो ज़रूर वॉच कीजिए, तभी समझ में आएगा कि मैं आज आपको क्या नाश्ता जा रही हूँ बतलाने फ्रेंड। अगर आपको हमारा रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए। अब देखिए क्या हो रहा है फ्रेंड कि मैं इसमें जो मिला दी हूँ खाबर सोडा, अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के थोड़ा सा मैं इसे फूलने के लिए छोड़ दूँगी कि थोड़ा सूजी हमारा बहुत अच्छा तरीके से फूल जाए। फूलेगा तो उससे क्या होगा कि आप जो रेसिपी मैं जा रही हूँ बताने वो बहुत अच्छा आपका स्पॉन्सी बनेगा, एकदम मुलायम सा अच्छा टेस्टी। अब इसमें मैं नमक भी डाल दी हूँ फ्रेंड, नमक भी आप स्वाद के हिसाब से डाल लें। और डालने के बाद क्या करना है, अच्छा तरीके से देखिए इसको मिला देना है। मिला के आप आराम से इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दें कि अच्छा तरीके से आपका फूल जाए। उसके बाद देखिए मैं फिर आगे बताती हूँ कि क्या करना है। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारे चैनल को कि मैं जो भी वीडियो डालूँ आपको तुरंत मेरा नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। देखिए अब क्या करना है, मैं इतना हरा मिर्च ली हूँ और थोड़ा सा अगर धनिया पत्ती हो तो आप वो भी ले सकते हैं। अब देखिए क्या करना है, मैं इसे बहुत अच्छी तरीके से इस तरीके से चॉपर में डाल के चॉप करना है मिर्ची और धनिया पत्ती को। इस तरीके से आप चाहिए फ्रेंड तो बच्चे को भी लंच में बना के सुबह का नाश्ता में दे सकते हैं। देखिए मैं चॉपर में डाल के चॉप कर ली और जो मसाला मैं की बस मिर्चा और धनिया पत्ती की हूँ, और ये करके आप आराम से इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद इसे क्या करना है, फिर मैं मिला दूँगी और मिलाने के बाद थोड़ा सा फूलने के लिए छोड़ दे।
देखिए कितना अच्छा ये नाश्ता लगेगा बनने के बाद फ्रेंड, ये पूछिए मत, बहुत टेस्टी और एकदम हल्का है, कोई मतलब मेहनत भी नहीं है, झटपट में बनने वाला है। आप दस मिनट में आराम से बना के खा लीजिएगा। अगर चाहिएगा तो बच्चे को भी लंच में सुबह बना के दे सकते हैं, इतना हल्का नाश्ता। अब हल्का सा मैं इसमें हल्दी डालूँगी और थोड़ा सा क्या करना है कि चाट मसाला चाट मसाला आप यूज करिएगा, थोड़ा सा चटपटा आपका टेस्टी बनेगा। अगर आपके पास मैगी मसाला हो फ्रेंड तो आप मैगी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, इससे और भी ज़्यादा अच्छा टेस्टी बनेगा ये। लेकिन मैं चाट मसाला ही यूज कर रही हूँ। देखिए ये चाट मसाला हमारा इसमें डाल दी हूँ और डालने के बाद इसे मिला के और थोड़ा देर मैं छोड़ूँगी और तब तक मैं एक तरफ देखिएगा पानी डाल दी हूँ स्टीम होने के लिए फ्रेंड। जब तक आप इसका घोल तैयार करिएगा तब तक आप पानी स्टीम होने के लिए डाल दीजिए। आपका पानी जब स्टीम हो जाए तो आप उस पर जिस ट्रे में आप बनाने वाले हो वो dhokla स्टैंड, उसमें आप उसको उसके ऊपर डाल के उसे गर्म होने के लिए आप चढ़ा दीजिए। अब इसको क्या करना है, मैं थोड़ा सा इसी तरीके से मिलाती रहूँगी। ये खाबर सोडा मैं थोड़ा सा डाली हूँ फ्रेंड, थोड़ा सा और मैं हल्का सा ले ली हूँ, उसे मैं थोड़ा सा कम ली थी, अब थोड़ा सा मैं और अच्छा से ले ली हूँ थोड़ा सा। अब लेके इसको मिला देना है, मिला के आप इसे थोड़ा देर फूलने के लिए छोड़ सकते हैं। इस तरीके से आप एक चम्मच इसमें रिफाइन ऑयल डाल लें। और इस तरीके से आप नाश्ता बनाइए, एक नंबर नाश्ता है, शाम का नाश्ता हल्का फुल्का तुरंत बनने वाला है, एकदम कुछ समय नहीं लगेगा और मेहनत भी कुछ ज़्यादा नहीं है फ्रेंड, तुरंत बनने वाला नाश्ता है। आप बच्चे को भी लंच में दे सकते हैं। आप चाहिए तो मिर्च डाल सकते हैं, नहीं चाहिएगा तो आप नहीं डाल सकते। आपको जो भी आपके पास हरा सब्जी हो फ्रेंड, जैसे कि शिमला हो, ये सब आप जो भी मतलब यूजफुल सब्जी हो जो यूज कर सकते हैं इसमें, वो डाल सकते हैं। अब देखिए मैं स्टीम होने के लिए पानी चढ़ा दी थी और ये dhokla स्टैंड है मेरा, उसी पे मैं बना रही हूँ स्टीम करके। देखिए इस तरीके से करके ऐसे चारों तरफ इस तरीके से मैं एक चम्मच की मदद से इसे देखिए इस तरीके से एक बराबर कर देना है कि ये हमारा बहुत अच्छा बने। ये रियल में देखिएगा फ्रेंड कितना अच्छा बनेगा, खाने में भी तो खैर बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। अब देखिए बना के एक बार ज़रूर, मेरे कहने पे नहीं है, एक बार आप मेरे बना मेरे कहे पे एक बार बना के देखिए, इतना अच्छा लाजवाब नाश्ता है एकदम। अब देखिए ये स्टीम हो गया फ्रेंड, मैं चढ़ा दी थी। आप दस ज़्यादा देर इसमें नहीं लगेगा टाइम, आपको पाँच मिनट बहुत है, पाँच मिनट में ये आपका स्टीम हो जाएगा। अब थोड़ा सा आप चक्कू गड़ा के देख लें कि आपका ये अच्छी तरीके से पका है या नहीं। अगर पका होगा तो नहीं लगेगा, अगर नहीं पका होगा तो आपका चम्मच जो भी चीज़ से देख रहे हैं उसमें थोड़ा सा लगेगा। ये हमारा बन चुका है फ्रेंड। अब मैं इसे उतार के देखिए इस तरीके से रखी हूँ। और जब इसका कटिंग करें तो थोड़ा सा पहले ठंडा होने दे हल्का सा, तब जाके कटिंग करें। अब देखिए मैं मैं ये अब मेरा थोड़ा सा ठंडा हो गया फ्रेंड, तो मैं अब इसका कटिंग करके आपको दिखला रही हूँ।
देखिए, इस तरीके से आप इसे जो शेप देना चाहें वो दे दे सकते हैं। क्या मेहनत लगा फ्रेंड? कुछ भी मेहनत नहीं है। बहुत हल्का फुल्का नाश्ता, झटपट में बनने वाला, कोई मेहनत नहीं लगा। देखिए, तुरंत मैं बना के आपको दिखा दी हूँ, तुरंत उसमें कोई मेहनत नहीं है। आप एक बार ज़रूर बनाएं। अभी थोड़ा सा गर्म है तो इसको मैं अभी थोड़ा ठंडा पे ही निकालूंगी कि थोड़ा हमारा अच्छा से निकलेगा। गर्म में थोड़ा सा टूटने का डर रहता है, इसीलिए थोड़ा सा ठंडा होने दे इसे, तब आप इसे निकालें। देखिए, मैं सारा निकाल के एक प्लेट में रख चुकी हूँ। आप चाकू की मदद से इस तरीके से नीचे से करके आराम से निकालिए। हल्का सा तो लगेगा ही फ्रेंड, उससे कोई दिक्कत नहीं है। क्यों देखिए, अगर आप इसे थोड़ा सा ठंडा होके निकालिएगा तो आपका ये भी नहीं लगेगा, पर मुझे तो दिखाना था आप लोग को तो मैं तुरंत निकाली हूँ, इसीलिए थोड़ा सा मेरा अभी ट्रे में भी लगा हुआ रहता है। जितना ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो उतना ही ड्राई हो जाएगा, तो निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, तुरंत झटपट देखिए निकल जाएगा। बना भी हमारा बहुत अच्छा है। अब देखिए क्या करना है, एक चम्मच से भी कम मैं इसमें ऑयल ली हूँ, सरसों का तेल, और इसमें एक चम्मच राई और दो मैं हरा मिर्ची काट के इस तरीके से डाल दी हूँ। अब देखिए ये हमारा अच्छी तरीके से सरसों जो है अच्छी तरीके से चटक चुका है। अब मैं इसमें जो बना के रखी हूँ उसको इसमें अच्छा तरीके से थोड़ा सा मैं फ्राई कर दूँगी। मतलब थोड़ा सा बस हल्का सा करना है कि आपका जो मसाला मैं जो सरसों डाली हूँ वो सब अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए। आप इस तरीके से बनाइएगा फ्रेंड, आपका टूटेगा एक ज़रा सा भी नहीं। देखिए मैं बनाई हूँ पर मेरा टूटा नहीं है, जो भी है जैसा है ठीक बना है, एकदम टूटा नहीं है। आप ही इस तरीके से बना के देखिए एक बार, बहुत अच्छा हल्का फुल्का नाश्ता है शाम का। अगर आप डाइट कर रहे हैं तो डाइट पे भी ये बना के खा सकते हैं, अगर डाइटिंग पे हैं तो आप ये भी बना के आराम से रख दीजिए और आप खाइए, इसमें कोई तेल नहीं है। देखिए बन के हमारा ये नाश्ता शाम का रेडी है, कोई मेहनत नहीं है, ये झटपट में बनने वाला नाश्ता है फ्रेंड। एक बार आप ज़रूर बनाए, बना के देखिए, फिर विश्वास कीजिए मेरे इस वीडियो पे कि मैं आपको कितना अच्छा तरीके से बताई हूँ, सिंपल साधारण तरीके से ये नाश्ता सूजी से बनाई हूँ। अगर आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगता है फ्रेंड तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। देखिए ये हमारा कितना अच्छा बनके नाश्ता सूजी का बनाई हूँ, तुरंत झटपट में बनके रेडी है। देखिए देखिए ये हमारा बन के नाश्ता रेडी है, कितना अच्छा झटपट में बनाई हूँ। फिर मिलती हूँ फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. आप भी ज़रूर एक बार अपने घर पे बना के देखिए इस तरीके का dhokla. आप पसंद आए तो ज़रूर एक लाइक ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।